जैसे कि किसी बीमारी को दूर भगाने के लिए मेडिकल कैप्सूल की ज़रूरत होती है, उसी तरह एग्जाम में पास होने के लिए भी इस कैप्सूल की ज़रूरत आपको पड़ेगी। So back to the channel guys, this is Shivam Bajpayee. Here we are with another capsule, capsule number 16, MP police constable GK, MP GK science current affair के यहाँ पे हम 50 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, वो भी 10 मिनट में। तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। ये 50 जो क्वेश्चन है, ये वन लाइनर्स हैं, ये आपको एग्जाम में पास होने में बहुत ही मदद करने वाले हैं। तो हम वीडियो को स्टार्ट करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल न्यूज़ जो आज बनी रही है मध्य प्रदेश से, उसको हम डिस्कस करने वाले हैं पहले क्वेश्चन के माध्यम से। पहला क्वेश्चन ये कहता है कि राज्य स्तरीय जनजातीय सम्मेलन एवं सिंगौरगढ़ सिंगौरगढ़ किले का संरक्षण कार्य का शिलान्यास कब हुआ और किसके द्वारा किया गया? तो आज ही तारीख है 7 मार्च 2021, ग्राम सिग्रामपुर जिला दमोह में महामहिम राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी द्वारा इस कार्यक्रम का शिलान्यास किया। उसी का मैंने एक फ़ोटो लिया गया है, जो कि सिग्रामपुर जो जगह है, मैंने आपने मेरा एक ब्लॉग चेकआउट किया होता। मैंने कुछ दिन पहले एक अपना जो सिग्रामपुर का रानी दुर्गावती सेंचुरी का ब्लॉग था, उसमें बोला था कि यहाँ पे प्रेसिडेंट जो हैं हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, वो विजिट करने वाले हैं, पुरातत्व पार्क का उद्घाटन करने वाले हैं, साथ ही सिंगौरगढ़ का जो रानी दुर्गावती का किला है उसका शिलान्यास करने वाले हैं, वहाँ पर जो विकास कार्य किए जाने हैं। तो वो बात सच निकली और आज 7 मार्च को राष्ट्रपति महोदय और केंद्रीय पर्यटन मंत्री प्रहलाद पटेल, शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश की राज्यपाल महामहिम आनंदीबेन पटेल सभी लोग मौजूद थे और इस इनकी मौजूदगी में राज्य स्तरीय जनजातीय सम्मेलन में सिंगौरगढ़ किले के संरक्षण कार्य का शिलान्यास कार्यक्रम रखा गया, जिसमें जनजातीय समारोह भी हुआ। और शिवराज माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने यह घोषणा भी की कि यहाँ पर प्रतिवर्ष जो है जनजातीय समारोह का आयोजन किया जाएगा। तो ये आज की बहुत बहुत बड़ी नेशनल न्यूज़ थी जो कि मध्य प्रदेश से संबंधित थी। तो इसको याद रखिएगा कि 7 मार्च 2021 को सिग्रामपुर जिला दमोह में महामहिम राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी द्वारा जनजातीय सम्मेलन का आयोजन का शिलान्यास किया गया एवं सिंगौरगढ़ किले के संरक्षण कार्य का शिलान्यास किया गया। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं। चूलिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ये चंबल नदी पर स्थित है। हाल ही में किस अभिनेता ने, ये भी आज की बहुत बड़ी खबर रही है कि मिथुन चक्रवर्ती जो कि पश्चिम बंगाल के रहने वाले हैं, वो जो हैं वो अपना <clears throat> बीजेपी में शामिल हो गए हैं। तो ये बहुत बड़ी, देखिए जैसे ये नेशनल न्यूज़ में चल ही रहा है, मिथुन लेकर क्या बोले, ये मिथुन चक्रवर्ती की तस्वीर दिख रही है और मोदी, तो लल्लन टॉप की ये खबर है। तो ये नेशनल न्यूज़ में ऑलरेडी चल रहा है कि हाल ही में किस अभिनेता ने पश्चिम बंगाल में होने वाले चुनाव से पहले बीजेपी की सदस्यता ग्रहण की है, तो वो मिथुन चक्रवर्ती हैं। मिथुन चक्रवर्ती को सभी लोग जानते हैं कि पश्चिम बंगाल से बिलोंग करते हैं और ये हो सकता है कि भविष्य में पश्चिम बंगाल के बीजेपी की तरफ से मुख्यमंत्री का चेहरा हो सके, तो इन्होंने बीजेपी की सदस्यता को ग्रहण किया है। आज मोदी की जो कोलकाता में है बहुत बड़ी रैली थी जिसमें 10 लाख से ज़्यादा लोग, मोदी जी की जो रैली थी उसमें 10 लाख से ज़्यादा लोग सम्मिलित हुए।
क्वेश्चन नंबर फोर, क्षिप्रा नदी का उद्गम किस पहाड़ी से हुआ है? तो काकरी बर्डी पहाड़ी है जो इंदौर के निकट है, वहाँ से क्षिप्रा नदी का उद्गम हुआ है। तवा नदी किन वनों के मध्य बहती है? तो मड़ई वन जो है उसके मध्य जो है तवा नदी बहती है और होशंगाबाद जिले में ये मड़ई वन पड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छः की हम बात करते हैं, झाबुआ जिले की दक्षिणी सीमा में से कौन सी नदी निकलती है? तो झाबुआ जिले की दक्षिणी सीमा से नर्मदा नदी निकलती है। क्वेश्चन नंबर सेवन की हम बात करें कि मध्य प्रदेश में कंचन घाट किस नदी पर स्थित है? तो ये कंचन घाट जो है वो बेतवा नदी पर स्थित है और इस बेतवा नदी का उद्गम स्थल जो है रायसेन जिले के कुमरा गांव में है। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की सीमा को बनाने वाली नदी कौन सी है? तो ये कई बार एग्जाम में इसका आंसर जामनी नदी मिलता है जो कि बेतवा नदी की सहायक नदी है। अगर ऑप्शन में आपको बेतवा नदी मिलता है तो आपको बेतवा आंसर लगाना है, अगर ऑप्शन में आपको जामनी नदी मिलता है तो आपको जामनी नदी आंसर लगाना है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की, द रिवर ऑफ प्लेजर, खुशियों की नदी किसे कहा जाता है? तो सभी लोग जानते हैं नमामि देवी नर्मदे त्वदीय पाद पंकजम नमामि देवी नर्मदे। तो नर्मदा नदी को द रिवर ऑफ प्लेजर के नाम से जाना जाता है, जिसकी कुल लंबाई तेरह सौ बारह किलोमीटर एवं मध्य प्रदेश में इसकी लंबाई एक हज़ार सतहत्तर किलोमीटर है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस की, सीवान और लतिया नदियों के संगम स्थल पर कौन सा नगर बसा हुआ है? तो ये सीहोर जिला है जो कि सीवान और नदी लतिया नदियों के संगम स्थल पर बसा हुआ है। क्वेश्चन नंबर इलेवन की हम बात करते हैं, नमामि देवी नर्मदे सेवा यात्रा की शुरुआत कब हुई? ये क्वेश्चन बार बार रिपीटेडली पूछा जाता है, चाहे पटवारी का एग्जाम हो, चाहे वन आरक्षक का एग्जाम हो, चाहे ग्रुप टू सब ग्रुप का एग्जाम हो या कोई भी एग्जाम हो, उसमें क्वेश्चन जरूर आता है क्योंकि ये बहुत बड़ी मुहिम थी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की, जिसमें लगभग लगभग सवा करोड़ पौधों का भी जो वृक्षारोपण किया गया था। तो ग्यारह दिसंबर दो हज़ार सोलह से नमामि देवी नर्मदे सेवा यात्रा की शुरुआत हुई। ओरछा सांची विदिशा किस नदी के किनारे बसे हुए हैं? तो ओरछा सांची विदिशा, तो चूंकि मैं इसको याद करने की ट्रिक बता देता हूँ, चूंकि ओरछा का संबंध है भगवान श्री राम से और मध्य प्रदेश की जो अयोध्या है उसके मध्य प्रदेश की जो अयोध्या है वो ओरछा को कहा जाता है और मध्य प्रदेश की जो गंगा है वो बेतवा को कहा जाता है। तो आप याद रख सकते हैं कि मध्य प्रदेश की गंगा जो है मध्य प्रदेश की अयोध्या से बहती है। तो ओरछा सांची विदिशा जो हैं वो बेतवा नदी के किनारे बसे हुए हैं। पार्वती नदी का उद्गम स्थल किस जिले में है? तो सीहोर वो जिला है जो पार्वती नदी का उद्गम स्थल है। बंदर कूदनी कहाँ है? तो बंदर कूदनी जबलपुर जिले के भेड़ा घाट में जब आप पंचवटी नौका विहार पर जाएंगे तो आपको अंदर जब जाने पर यहाँ पर एक स्थल मिलेगा जो संगमरमरी चट संगमरमरी चट्टानों से बना हुआ है, बहुत ऊंचा, जहाँ से पूर्व के समय में कभी बंदर कूदते थे तो बंदर कूदनी के नाम से फेमस हो गया। तो इसको याद रखना है कि जबलपुर के भेड़ा घाट में है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की, करेंसी प्रिंटिंग प्रेस कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो करंटी करं, करेंसी प्रिंटिंग प्रेस जो है ये थोड़े से कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, सिक्योरिटी पेपर मिल और करेंसी प्रिंटिंग प्रेस, तो इनको अलग अलग याद रखना है। करेंसी करेंसी प्रिंटिंग प्रेस जो है वो देवास में है और सिक्योरिटी पेपर मिल जो है वो होशंगाबाद में है, इसको आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश में कैमूर किस लिए प्रसिद्ध है? तो सीमेंट उद्योग के लिए हमारा कैमूर प्रसिद्ध है। <clears throat> मणिरत्नम मणिरत्न और जेवरात के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? तो ये इंदौर के बहुत अच्छे, इंदौर का जो सराफा है वो बहुत फेमस है मणिरत्न और जेवरात के लिए, तो इंदौर वो ज़िला है, इंदौर वो जगह है जो मणिरत्न और जेवरात के लिए प्रसिद्ध है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की। सीमेंट उद्योग, सीमेंट शीट उद्योग, सीमेंट उद्योग नहीं है ये, सीमेंट शीट उद्योग अलग होता है जो अपन छज्जा बनाते हैं ना जिससे, वो ही है। सीमेंट शीट उद्योग मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो ये कटनी में स्थित है। चूँकि वहाँ पे सीमेंट की फैक्ट्री है तो वहीं बनते होंगे। एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन कारखाना कहाँ पर स्थित है? तो ये उज्जैन में है, ठीक है। मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा हथकरघा उद्योग कहाँ पर है? तो ये बुरहानपुर में है। राजा मानसिंह तोमर संगीत विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये ग्वालियर में है। जब मानसिंह पैलेस ग्वालियर में है तो मानसिंह तोमर विश्वविद्यालय भी ग्वालियर में है, क्योंकि लोकल की जो फेमस पर्सनालिटीज़ होती हैं उन्हीं के नाम पर वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ के नाम रखे जाते हैं। तो दंत चिकित्सा महाविद्यालय मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो ये इंदौर में स्थित है। वर्तमान में मध्य प्रदेश में कितने ज़िले हैं? सिंपल लेकिन बाउंसर है ये क्वेश्चन, कई लोग गलत कर देते हैं, कोई तिरपन लगाएगा, कोई इक्यावन लगाएगा, तो अपन को लगाना है बावन ज़िले हैं। लास्ट जिला जो बना है वो निवाड़ी बना है, ठीक है। भारत भवन को कितने भागों में विभाजित किया गया है, ये क्वेश्चन ये भी पूछा गया था वनारक्षक में, तो छः भागों में भारत भवन को विभाजित किया गया था। मध्य प्रदेश में ये क्वेश्चन अभी आपको ना यूट्यूब पर मिलेगा, ना किसी की बुक में मिलेगा, ना किसी भी चैनल पर मिलेगा। ये क्वेश्चन मैंने डेवलप किया है, आज ही मैंने पढ़ी है न्यूज़ ये। मध्य प्रदेश में किडनी ट्रांसप्लांट करने वाला पहला सरकारी मेडिकल कॉलेज कौन सा है? तो Gandhi medical college Bhopal, GMC Bhopal ने पहली बार सफलता पाई है और ये किडनी ट्रांसप्लांट ट्रांसप्लांट करने वाला पहला सरकारी मेडिकल कॉलेज बन गया है, गांधी मेडिकल कॉलेज भोपाल। जन्म के समय शिशु में श्वसन दर कितनी होती है? तो 35 बार प्रति मिनट वो सांस लेता है बच्चा जब जन्म लेता है। तो श्वसन दर सबसे कम किस समय होती है? तो जब हम सोते हैं तो हमारी श्वसन दर सबसे कम होती है। वायुमंडलीय हवा का समुद्री तल पर कुल कुल दाब कितना होता है? तो 760 mm इसका दाब होता है, ठीक है। उसको दाब को Hg से मापते हैं, ठीक है। आ, किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है? क्योंकि अगर रक्त का थक्का नहीं बनेगा तो आपको कहीं पे जब चोट लगेगी, जब बाउंड होगा, जब आपका कट लग जाएगा या चोट लग जाएगी, तो जब रक्त बहने लगेगा, तो अगर ब्लड क्लॉटिंग नहीं होगी, रक्त का थक्का नहीं जमेगा, तो खून बहता ही रहेगा, बहते ही रहेगा और आपका खून, शरीर जो है वो रक्तविहीन हो जाएगा। लेकिन उसमें एक विटामिन के पाया जाता है जिसकी वजह से वो खून का थक्का बनता है और हमारा रक्त बहने से रुक जाता है। जहाँ पे अभी आपको चोट लगती है, कुछ देर बाद देखते होंगे कि एक पपड़ी जम जाती है, तो वो क्लॉटिंग होती है ब्लड की और वो होती है विटामिन के की वजह से। इतना अच्छा समझा दिया, इसको याद रखना है। मनुष्य का हृदय कितने, मनुष्य का जो हृदय है वो कितने कोष्ठीय होता है? कोष्ठीय मतलब उसमें कितने ब्लॉक्स होते हैं? तो चार ब्लॉक्स होते हैं जो हमारे कोष्ठा मतलब कोष्टक एक होता है ना, कोष्टक एक ब्लॉक्स होता है, जैसे गणित में पढ़ते हैं अपन कोष्टक, छोटा कोष्टक, सर्पाकार कोष्टक, बड़ा कोष्टक। तो कितने कोष्ठीय होता है? तो चार ब्लॉक्स होते हैं अपने मनुष्य के हृदय में। सर्वाधिक दाता रक्त समूह कौन सा है? तो ऐसा कौन सा ब्लड ग्रुप है जो दे सकता है सबसे ज़्यादा? तो वो है ओ समूह। देखते थे कि ओ पॉजिटिव सबको दे देते हैं। और हृदय की स्पंदन स्पंदन की जांच करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो जैसे गाड़ी का इंजन, क्लच, गियर, ईसीजी नापते हैं, तो वैसे ही अपने हृदय की स्पंदन जांच करने के लिए हम ईसीजी मशीन का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें वो ऊपर नीचे जो ग्राफ्स बन के आते हैं वही ईसीजी जांच होती है। उससे अपन हृदय की स्पंदन गति की जांच कर लेते हैं, जो कि डॉक्टर लोग उसको पढ़ते हैं। स्फेग्नोमीटर का क्या मापती है? तो रक्तदाब को मापने के लिए हम स्फेग्नोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। ब्लड प्रेशर मशीन। <clears throat> किसने बताया कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है? तो ये आर्यभट्ट ने बताया। ये गणितज्ञ भी थे और वैज्ञानिक भी थे, खगोल शास्त्री भी थे। रक्त परिवहन की खोज किसने की? तो विलियम हार्वे ने की। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ पर है? तो तिरुवनंतपुरम केरला में है। केरल की राजधानी भी तिरुवनंतपुरम है, ठीक है। सेलुलर और <clears throat> मॉलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? सेलुलर एवं मॉलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये हैदराबाद में स्थित है। आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? तो लीनियस को हम आधुनिक वर्गीकरण का पिता कहते हैं। नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ स्थित है? तो ये पुणे में स्थित है, जो कि महाराष्ट्र में है। मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? तो ये दिल्ली में स्थित है। अंगूरों का उत्पादन का संबंध है तो विटीकल्चर जो कहलाती है, जैसे <clears throat> जिसमें कल्चर कल्चर लगा रहता है ना, तो वो कृषि से संबंधित होता है। तो जैसे एग्रीकल्चर, विटीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, ऐसे बहुत ज़्यादा हॉर्टिकल्चर, अलग अलग कल्चर होते हैं। तो विटीकल्चर का अर्थ होता है अंगूरों का उत्पादन करना। क्वेश्चन नंबर 43 की हम बात करते हैं, नेत्र रोग का चिकित्सक कहलाता है तो ऑप्थालोमोजिस्ट, ऑप्थालोमोस्ट, ऑप्थालामोलिस्ट कहलाता है नेत्र का चिकित्सक, ठीक है। अब तो आपको सर्च करना है तो ophthalmologist near by me search करोगे तो जितने भी आंखों के डॉक्टर हैं आपके आसपास के वो आ जाएंगे, ठीक है। हजामत बनाने के लिए किस दर्पण का व्यवहार किया जाता है? तो अवतल दर्पण, जो सैलून में जो बाल काटने वाले होते हैं तो उनके जो दर्पण होते हैं वो अवतल दर्पण होते हैं। दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापी जाती है? तो लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता को मापा जाता है। मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा होता है वो दर्पण, जो बाइक में दर्पण लगा होता है वो उत्तल दर्पण होता है, ठीक है, जो कि वास्तविक वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनाता है। मानव रेटिना मतलब अपनी आंख पर जो प्रतिबिंब प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है? तो एक तो वास्तविक बनता है और एक उल्टा बनता है। उल्टा का मतलब ये नहीं कि हमें आदमी उल्टा लटका हुआ दिख-, दिखेगा, क्योंकि प्रतिबिंब उल्टा बनता है तब हमको दिखता सही है, ठीक है। वो एक थ्योरी होती है आँख के बारे में, ठीक है, वास्तविक। हृदय की गति सुनने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो ये स्टेथोस्कोप आपको दिख भी रहा होगा, इस यंत्र को आपने देखा भी होगा। तो हृदय की गति इसी से मापी जाती है, ठीक है। सौ दो सौ रुपये में आ जाता है, ऑनलाइन भी मंगा सकते हो अमेजोन से। हाँ, वनस्पति तेल से कृत्रिम घी बनाने के लिए उत्प्रेरक मतलब कैटलिस्ट का उपयोग किया जाता है। तो निकल एक धातु होती है या तत्व होता है, कुछ भी समझ लीजिए। तो वनस्पति तेल से कृत्रिम घी बनाने के लिए उत्प्रेरक का काम किससे होता है? निकल से होता है। लाल सागर का रंग लाल क्यों दिखाई देता है? तो वहाँ पे जो लाल कलर की काई जमा है, शैवाल जिसे हम कहते हैं, उसी की वजह से उसका रंग जो है लाल दिखाई देता है। चूँकि आज मैंने थोड़ा सा दो या तीन मिनट आपके ज़्यादा ले लिए, चूँकि मुझे लग रहा था कि जो पिछले पी डी एफ्स है उसमें थोड़ा हड़बड़ाहट में दस मिनट में पचास क्वेश्चन कवर करने की जो हमारा टारगेट था उसके चक्कर में थोड़ा सा जल्दबाजी हो जाती थी, तो इसमें थोड़ा सा रिलैक्स होकर मैंने थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेके आपको ये पचास क्वेश्चन कवर कराए हैं। अगर ये क्वेश्चन आपको अच्छे लगे हैं तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करना ये तो भूलना ही नहीं है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को जितना फैला सके उतना फैलें, और वो जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसको तो तोड़ो मरोड़ो, लेकिन सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। तो ये थे पचास बेहतरीन question brought to you by SB studio. तो आज की वीडियो हम इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।